जिम्मेदारी आप सबकी भी है आप अपनी जिम्मेदारी से क्यों बागते हों गलत निताद आप सुनते हों 35 वर्सों में आपने एक सांसच सुना और आज आप उसको गाली देते हो देश में इस वक्त लागडाउन गोशित है लागडाउन का आज पांचवा दिन है इस बीच खबरे आ रहे हैं लगातार दूसरे राज्यों से जिले हैं वहां से लगातार लोगों के पलायन करने की खबरे आ रहे हैं और तमाम सामाजिक संगठन और जिला प्रिशासन शासन अस्तर से लगातार प्रियास किया जा रहा है जो पीडित हैं जो जरूरत मंद हैं उनकी मदद की जाएं इसे बीच एक और बड़ी और अच्छी खबर आई है कि कॉंग्रेस पार्टी ने भी कमर कस लिया है हमारे साथ बातचीत करने के लिए कॉंग्रेस के जिलाद ए कि सरह की योजनान बनाई है आपके जिलाथ कांग्रेस कमिटी ने ताकि जो पीडित हैं जिनको मदद की जरूरत उनको मदद कीजा से के द् актив हम् लोगों के दवारा जीला कांग्रेस कमिटी के द्वारा जो की हमारी राष्टरी महस साची उत्तर प्रदेश की प्रभारी स क्रोना फाइट्स ग्रूप बनाया है उस ग्रूप में हमारे कांग्रेश के बरकर हैं इनकी संख्या लगबग 300 है जो फेस्बुक चला है जिले में जो वार्चाप फेस्बुक से जुड़े हैं जो इंटाइट मोबाइल रखे हुए है लगबग 300 लोगों का एक हम लोगों ने खाने बगर मरने लगे भोजन के अभाव में मर जाया या भोजन से पीडित हो ऐसा नहों उस तो भोजन से अगर पीडित है तो हमारी की स्टेंथ क्या है हमारी ताकत क्या है हम सबको तो खाना खिला नहीं सकते बगर प्रसासनिक सहोग के बगर सामाजिक सहोग के तो ऐसे मे ये एक अपील की, कि आप जीतने भी कांग्रेस के आप वरकर हो, सबसे पहले तो लागडाउन का पालन करो, लागडाउन का पालन करने में प्रसासन का सहयोग करो, और अपने घरों में रहो, अपने घर से अगर सुरच्छा के दिस्कूर्ण में अगर आप निकलते हो, तो जीले का ताना बना इतना मजबूत है, कि गाउं में ऐसे लोग हैं, जो कि खुद कर सकते हैं और कर भी रहे हैं, उसमें हमारे कांग्रेस के कारकरता भी सामिल हैं, एक बात तो यहां तक जिसकी रिपोर्ट हम लोग के उस ग्रुप पर आ चुकी हैं, अब आगे की बात होती जीले का संजोजक बनाया गया, उनके साथ 11-12 सा संजोजक बनाया गया विदान सभावार, अब हम लोगों ने लक्ष रखा है कि जितना आजिक सादिख हो सके, हम लोग एक हजार लोगों का लक्ष लख रखा है कि अपने जिला कांग्रेस कमेटी की तरफ से एक हजार लोग पर्याप्त रहेगा, तो एक हजार का हम लोगों ने लक्ष रखा है और अभी तक हमारे पास जो कलेक्षन है लगबख 2-300 लोगों का हो गया है, जो कि यह भी परसों ही हमने मन बनाया है, कल कुछ लोगों ने योगडान भी दिया है कि रानाज की दुकान पर अभी यहां से होने के बाद हम लोग जाएंगे वहाँ पर, तो हमारा कल साम तक या परसों तक मैक्सिमुम जो हमारा लक्ष है, वहाँ तक कलेक्षन हो जाएगा, अपक तक लगता है कि एक हजार का जो आपने आकडा पकड़ा है, अनुमानित समय क्या है कि लोगों की मदद करेंगे, इसक में अगर कोई पीडित है तो उसको हम अगर भोजन करके उसको हम अगर हाइलाइट करें अगर आज के परिवीच में यह करेंगे लेकिन आज का समय यह करने का नहीं है हमने ये कहा है कि आप लोग एक काम करिए कि अपने घरों पर जो सहोग देने वाले लोग हैं हमारे कि आप अपने घरों पर जो है आप पैकेट बनाईए पैकेट बना करके दस पैकेट पांच पैकेट बीस पैकेट जो भी आपकी छमता है इसी रेशियो में बना करके हमारा ज दूसरी चीज उनको निर्देश दिया गया है कि आप जो है अपने छेत्र के जो पीडित लोग है उन पर नजर रखिए अगर आपको लगता है कि आपके ब्लाक में 20 लोग ऐसे पीडित हैं जिनके पास साम तक भोजन की दोस्ता नहीं है या कल से नहीं रहेगी तो आप हमको स सुचित करी हम प्रसासन को सुचित करेंगे प्रसासन जो हमने बनाया है कि प्रसासन अपने उस सम्मंधित जो भी वहां का मातवत होगा इस डीम से लेके तसिल्दार तक जिसको इन्होंने अधिकृत किया होगा उसको सूचना देगा उसको सूचना देने के बाद जो हमारा रखा हुआ है उसको भी आप उपयोग मिले सकते हैं जो हमारे लोग हैं ये पूरी हाइज जी मैं आप से जाना चाहूंगा आप वरिष्ट पत्रकार हैं और जिले के कांग्रेस के कद्दावार नेता हैं काफी समय से आप राजनीती में सक्री भी हैं लेकिन पत्रकार इता के क्या मानते हैं कांग्रेस की जो महा सची हूं है प्रेंका गांधेज ने जो कदम उठाया है तो कितना जरूरी मानते है और यो जो आपको जिला सन्योजक बनाया गयाए एक कोई फोर्स का गठन हुआ है पर बहूंजी बता रहे थे तो वो कितना जरूरी है और कितना इस से भरा पड़ा हुआ है जो वो सतनता के अंदोलन से लेके आज तक की तारीख में कि कॉंग्रेस हमेशा इसमें बढ़ चड़ कर भाग लेती है और कभी भी कोई भॉणडा परदर्शन करने का कॉंग्रेस का इसी कोई परंपरा नहीं रही है इसमें अब ये भी मैं आपको जो इस बात का बेजा इस्तेमाल कर रहे हैं इसी लिए कॉंग्रेस के हमारे जिला देक्ष है प्रवीन सिंग जी ने उन्होंने कॉंग्रेस के वरकर्स के लिए जो अपने संदेश में कहा है प्रेंका जी के निर्देशा नुसार कि हम इसका कोई प्रदर्शन नहीं करेंगे बलकि हम वास्तविक्ता का पता लगा के चुकि कॉंग्रेस का वरकर गाउं में है ये भी एक सचाई है तो जब वो गाउं में है तो बटनेचुरल बात है कि छोटी सी एकाई में वो आराम से पता लगा सकता है कि किस वेक्ति के पास खाने का सामान है, किस वेक्ति के पास नहीं है. जैसा कि अभी मैं आपको बताओ, एक हालिया सुचना है, कि कली एक सुचना भी ऐसी आई है, जिसमें हमारे आजमगड़ के समवेदिन शील कलेक्टर हैनिपी सिंग साहब, अब आज उन्होंने दौरा भी किया है सुबह उस गाउं का एक मुसहर बस्ती का वहाँ लोग एक लतरी की घास जैसी चीज जो परम परागत रूप से खाते रहें कई बार वो खा रहे थे लेकिन उन्होंने ये कह दिया मीडिया पर बाइट में कि साब वहाँ पास खाने के लिए कुछ नहीं है जब कलेक्टर साब वहाँ पहुचते हैं तो पता चलता है कि साब उनको 27 तारीक को वही आपको बता रहा हूँ कि इस तरह की सूचनाओं को रोकने के लिए और साथी साथ प्रशासन का सहयोग करते हुए और सही बात का पता लगाते हुए और जो सचमुच पीडित परिवार है उस तक मदद पहुचे अईसा हमारी राष्टिय महासची प्रता गांधी जी का हमारे जिले के अद्द्धिक्ष प्रवीन सिंग जी का हमारे जो यहां के फरभार ही विश्विजे सिंग जी लगातार वो मॉनिटर कर रहे हैं और उनका ये कहना है कि गाउं में आप व्यक्ति व्यक्ति तक जाओ, चुकि गाउं में घूम लेना कोई बड़ी बात नहीं है, और ये पता लगा लेना कोई बड़ी बात नहीं है, तो सच्चाई अगर कोई प्रीडी वास्तों में तो उसकी सूचना पहले हम प्रशासन को द हैं वो भी इस काम में हिस्सा ले रहे हैं प्रशासन भी अपने अस्तर पे लगा है और कॉंग्रेस के गाउं में बसता है वो किसी को खाय बगैर मरने की मतलब और हो नहीं आपने हमने बादचीत किया दोनों लोगों से एक वरिष्ट पत्रिकार हैं साथ ही साथ कॉंग्रेस के नेता हैं आसुतो दिवेदी जी और कॉंग्रेस के जिला अध्याक्ष परवीड सिंग जी हैं एक और आखरी सवाल लूगा मैं आपसे अक्सर सोशल साइटों पे लगाता जब देख ने करता किसी वी दलका हो चैगाउं से लिए करके देश का नेता मैं मानता हूँ कि आप नेताओं को जितना कोस्ते हैं मतकोसि उसकी बहुत बड़ी भुम्का है मैं पत्रकारों को हरेस्ष करूं उनके बारे मुल्टा बोनू नेताओं के बारे मौनूं मैं वसी दावे के साथ कह रहा हूँ, कि नेता ही सब कुछ कर रहा है, मैं एक्जामपल के तौर बे मैं कह रहा हूँ, गाओं में आज कैसे मदद हो रही है, वो विचारा प्रधान, जो जीता है, जो अरतमान में प्रधान है, आगे चुनाव पंचायत का आने वाला, जिसको लड़ना ह जो जीला पंचायत का प्रत्यासी बनना चाहता है, इसके इंदर लनक है कि हम कल जीला पंचायत लड़ेंगे, ये सारे लोग इस मुही में लगे हैं, अगर मेरी बात गलत हो, मैं आपके माद्धम से जीले की जनता को बताना चाहता हूँ, कि जो आप जनता तो कह रही करने के हमें अधिकारी नहीं, इसोर को सब कुछ बोलने का अधिकार है, जनता बोल सकती है, लिकिन मैं आज फीर आप से बताता हूँ, कि आपकी गाओं का प्रधान पद का प्रत्यासी जो अपना सपना पाले हुए है, वो छेत्र पंचायत प्रत्यासी जो सपना संजोए आप दावे के साथ गाउं में जाइए, चुकि ये सहर के लोग दिल पर हाथ करके बताई हो आपके बीच काम कर रहा है, किसी भी दलका हो, इंडिपेंडेंट हो, किसी राजनितिक दल से जुड़ा हो वही आपके बीच काम कर रहा है, और यह पत्रकार मैं बदा रहा हूं, पत मेंदारी से क्यों भागते हो, गलत निता तो आप चुनते हो, 35 वर्सों में आपने एक संसत चुना, और आज आप उसको गाली देते हो, जिस जब 35 वर्सों तक आपने चुना, तो इन 35 वर्सों में लगवक्ष साथ टर्म ने आपने तमाम निताओं को हासिये पे कर दिया, जो आपकी शेवा कर सकते थे, तो जैसी बात है, देखिए चैन प्रक्रिया में दोस है, और परिवर्तन जब होता है, तो परिवर्तन चैन प्रक्रिया उसकी होती है, उसकी भूमिका में आपने जो यह कदम है, अनाज बैंका हो, या जो फोस बना करके आप लोग जगा जग उपर नहीं डालना है, चुकि हम इसको एक मानोता इंसानियत समझ करके काम करना, जितनी अपनी चमता हो, आपने पूछा भाई साब से, अस्तो जी से, क्या एक हजार के उपर, एक हजार तो हमारा लक्ष है, मुझे ऐसा लगता है, हमें एक हजार तक कर सकते हैं, हो सकता है, इस प्रयास में हमारा होसला आप लोगों के सायोग से और बढ़े, इस वर हमें और सकती दें, और इस वर ने करें कि और लोगों को जरूवत पड़े, इसके पहले ही करोना हमारी हमारे देश से समाप्त हो जाए, और अगर जरूवत पड़ेगी तो हम लोग अंतिम सांस तक जितना हो सकेगा मदद करेंगे चुकि सबसे पहले मानवता को बचाना आवस्सक है चुकि इस देस के लोग रहेंगे तभी सब कुछ हो सकेगा आपदा किस घड़ी में कांग्रेस पार्टी ने कांग्रेस की जो जिला एकाई है उसने जो गदम उठाया है वो निसंदे तारिफ के काबिल है ऐसे तमाम लोग जो भी अपने दायतों को समझ रहें अपने फर्ज को समझ रहें आगे आ करके लोगों के अगर मदद करना चाह रहें निसंदे मानवता के द्रिश्ट कोर से देखा जाए तो एक बहुत बड़ा कदम है और ऐसे प्रयास लगातार होते रहने चाहिए हम ऐसे तमाम लोगों से आपको समय समय पर मिलाते रहेंगे उनकी अच्छी चीज़ों को भी आपको दिखाते रहेंगे ताकि समाज को जो अच्छी चीज़ें वो किस तरह से जरूर करें घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोडिफिकेशन्स आप तक पहुंचते रहें